नमस्कार दोस्तों, हमने अपनी पिछली वीडियो में बात की थी यादवों के इतिहास के बारे में। हमने आपको बताया था कि यादव एक बहुत बड़ी जाति है, एक बहुत बड़ा समुदाय है जो कि पूरे देश में पाए जाते हैं एवं देश के अलग-अलग हिस्सों में अलग-अलग नामों से जाने जाते हैं। उसी वीडियो श्रृंखला की इस वीडियो में आज हम बात करेंगे कुछ ऐसे मशहूर यादवों के बारे में जिन्होंने विश्व भर में नाम कमाया एवं अपने परिश्रम, लगन, ताकत, सूझबूझ और बुद्धिमत्ता से अपने देश का एवं अपनी कौम का नाम रोशन किया। अपनी चर्चा शुरू करने से पहले बता दें आपको कि हम आपके लिए ऐसी ज्ञानवर्धक वीडियोस लाते रहते हैं। ऐसी और भी वीडियोस देखने के लिए कृपया आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के शुरू करते हैं अपनी चर्चा। दोस्तों, आप महान योग गुरु बाबा रामदेव को तो जानते ही होंगे, पर क्या आप यह जानते हैं कि बाबा रामदेव का असली नाम रामकृष्ण यादव है? शायद आप यह जानते हों। आज हम इस वीडियो में बाबा रामदेव और रामकृष्ण यादव के जीवन से जुड़ी कुछ ऐसी बातों के बारे में बताएंगे जिनके बारे में आपने शायद पहले ना सुना हो। बाबा रामदेव, जिन्हें स्वामी रामदेव के नाम से भी जाना जाता है, का जन्म सन 1965 में हुआ था। बाबा रामदेव के पिताजी का नाम रामनिवास यादव तथा माताजी का नाम गुलाबो देवी है। बाबा रामदेव का जन्म हरियाणा राज्य के महेंद्रगढ़ जिले में सैयदपुर नामक गांव में हुआ था। जन्म के बाद इनके किसान माता-पिता ने इनका नाम रामकृष्ण रखा। ढाई साल की उम्र में ही बाबा रामदेव को लकवे का दौरा पड़ा एवं उनका लकवे के कारण शरीर इठ गया, जिसे उन्होंने योग की मदद से कड़ी मेहनत करके सही किया एवं पूर्ण रूप से स्वस्थ हुए। बाबा रामदेव ने अलग-अलग गुरुकुलों में संस्कृत, भारतीय लिपि एवं योग की पढ़ाई की। उनके गुरु थे आचार्य बलदेव जी एवं गुरु करणवीर जी, जो कि आर्य समाजी थे। उन्होंने सन्यासी दीक्षा की प्राप्ति स्वामी शंकर देव जी से की एवं उन्होंने बाबा रामदेव नाम अपनाया। फिर उन्होंने हरियाणा के जींद जिले में गांव वालों को योग सिखाना शुरू किया। उसके बाद बाबा रामदेव हरिद्वार चले आए, जहां उन्होंने स्व अनुशासन एवं आध्यात्म के बारे में अध्ययन अथवा अभ्यास किया। यहीं से प्रारंभ हुआ बाबा रामदेव की सफलता का सफर। बाबा रामदेव का मुख्य योग केंद्र गंगा नदी के तट पर हिमालय के आंचल हरिद्वार में ही है। यहीं वे प्रातःकाल एवं सायंकाल में योग सिखाते हैं एवं अभ्यास करते हैं, जिसका प्रसारण सीधा टीवी पर भी आता है। सन उन्नीस में बाबा रामदेव ने दिव्य योग मंदिर ट्रस्ट स्थापित किया। सन 2003 में आस्था टीवी पर बाबा रामदेव ने योग सिखाना शुरू किया, जहां उन्हें काफ़ी सराहा गया। दर्शकों को बाबा रामदेव का योग सिखाने का तरीका काफ़ी पसंद आया। यहाँ तक कि भारत एवं विश्व की कई बड़ी हस्तियां बाबा रामदेव के प्रशंसक बन गए। विश्व भर से लोग बाबा रामदेव के पास योग सीखने के लिए आने लगे। वर्ष 2006 में बाबा रामदेव ने एक कंपनी बनाई, जिसका नाम पतंजलि रखा गया। पतंजलि के कई प्रकार के सामान आते हैं। मुख्य रूप से ज़्यादातर वस्तुएं रोज़मर्रा के जीवन में प्रयोग होने वाली हैं, जैसे पतंजलि का दंत मंजन, पतंजलि का शहद, चीनी, चावल, आटा, दालें, नूडल्स, सरसों का तेल, शैम्पू, टूथपेस्ट, बालों में लगाने वाला तेल, साबुन, फेस वॉश, क्रीम, मसाले आदि। पतंजलि कंपनी की ज़िम्मेदारी मुख्य रूप से बाबा रामदेव और उनके साथी बालकृष्ण पर है। दिन ब दिन पतंजलि कंपनी नई ऊंचाइयों को छू रही है एवं इस कंपनी का चेहरा और ब्रांड एम्बेसडर बाबा रामदेव ही हैं। इन्होंने समाज के लिए काफ़ी कुछ किया है एवं भ्रष्टाचार के खिलाफ आंदोलन भी किया था। बाबा रामदेव देश में स्वदेशी सामान के प्रचारक हैं। इन्हें कई सम्मान व पुरस्कार भी मिले हैं। सन 2017 में बाबा रामदेव को इंडिया टुडे मैगजीन ने विश्व के 50 सबसे शक्तिशाली व्यक्तियों की सूची में पांचवा स्थान दिया था। इसके अलावा बाबा रामदेव के ऊपर कई पुस्तकें भी लिखी गई हैं एवं बाबा रामदेव ने स्वयं भी कई विषयों पर पुस्तकें लिखी हैं। तो दोस्तों, यह थी महान योग गुरु एवं उद्योगपति बाबा रामदेव उर्फ रामकृष्ण यादव से जुड़ी कुछ खास बातें। ऐसे और भी कई यादव हैं जिन्होंने अलग-अलग क्षेत्रों में खूब नाम कमाया है, जिनके बारे में हम अपनी अगली वीडियो में बात करेंगे। धन्यवाद दोस्तों, आशा करते हैं कि आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें एवं अधिक से अधिक शेयर करें। हम आपके लिए ऐसी वीडियोस लाते रहते हैं। ऐसी अन्य वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो दोस्तों, मिलते हैं आपसे अपनी अगली वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया, thank you.